नमस्कार प्यारे दर्शकों, मैं आपका ज्योतिष मित्र आदित्य द्विवेदी। अगर आप अपनी कुंडली का परामर्श चाहते हैं, अपने प्रश्नों के उत्तर चाहते हैं, समस्याओं का समाधान चाहते हैं, खराब ग्रह दशाओं के उपाय जानना चाहते हैं, कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं या किसी शुभ मुहूर्त के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप हमारे नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। जन्म कुंडली में दसम भाव का स्वामी कहाँ बैठा है, इस पे चर्चा करेंगे। पहले वीडियो में हमने बात कर ली थी कि दसम भाव में कौन से ग्रह बैठे हैं तो क्या फलादेश करना है। आज हम बात करेंगे कि अगर दसम भाव का स्वामी आकर के अन्य भावों में बैठे तो क्या रिजल्ट होगा। सबसे पहले लग्न का ही फलादेश लेते हैं। अगर दसम भाव का स्वामी आकर के लग्न में बैठेगा तो ध्यान से थोड़ा समझिए, पहले त्रिकोणों का ही अर्थ मैं समझाता हूँ। दसम भाव किस में आता है? अर्थ त्रिकोण में आता है। और लगन किस में आता है? धर्म त्रिकोण में आता है। यानी कि और ये दसम भाव होता क्या है? आपका कर्म भाव होता है। कर्म भाव, कर्म से ही क्या आता है? अर्थ आता है। काम करने से ही क्या आएगा? धन की प्राप्ति होगी। तो यहाँ पे आपका दसमेश धर्म त्रिकोण में जा रहा है, यानी जो भी प्रोफेशन आपका है, जिस काम में आप हैं, उसमें आपको धर्म का पालन करना है। अगर दसमेश लगन में है तो आपको बिल्कुल उचित तरीके से और पूर्ण ईमानदारी से ही काम करना है। अगर आप बेईमानी करना शुरू करेंगे तो आपका ये अर्थ बिगड़ जाएगा, क्योंकि ये लगन क्या होता है? धर्म त्रिकोण होता है। यानी पूर्ण रूप से धार्मिक, अपने धर्म का पालन करना होगा कार्य और व्यवसाय में। और शास्त्रों में क्या लिखा गया है कि अगर आपके दसम भाव का स्वामी जा करके लगन में बैठा हो तो ऐसा व्यक्ति माता पिता पुत्र और पत्नी आदि से सुखी होता है, यानी ऐसे जातक के जीवन में सारे सुखों की प्राप्ति होती है। लगन मतलब होता है कि आप स्वयं हैं और ये दसम मतलब आपका कर्म है। आपका कर्म आकर के आपके लग्न में बैठा हुआ है, यानी आप अपने बाहुबल से, अपने स्वकर्म से, स्व मेहनत से आप समृद्धशाली बनेंगे और धनी बनेंगे। जिसका भी लग्नेश चाहे दसम में हो चाहे दसमेश लगन में हो, ऐसे लोगों को अपने स्व प्रयास से ही सफलता मिलती है और ऐसे लोग काफ़ी मान सम्मान जीवन में कमा लेते हैं। दसमेश का लगन में होना यह भी इंडिकेशन देता है कि ऐसे लोगों का बाल्यकाल थोड़ा सा रोग से ग्रसित रहा हो, स्वास्थ्य से बाधित रहा हो, जैसे जैसे उम्र बढ़ी होगी वैसे वैसे ये स्वस्थ होते चले जाते हैं। अगर दसमेश लगन में बैठा हो तो व्यक्ति शत्रु से रहित होता है, ऐसे व्यक्ति के शत्रु अधिक नहीं बन पाते हैं। माता और पिता की भक्ति भी करता है, यानी माता पिता का सम्मान भी करता है। अगर दसमेश लगन में जाता है और ऐसे जातक के पिता की मृत्यु पहले हो जाए माता से, तो माता दूसरा विवाह भी कर सकती हैं, ऐसा भी कुछ शास्त्रों में लिखा गया है और बताया गया है। यहाँ पर लग्नेश, लगन में जाने से दसमेश का ये बहुत अच्छा योग बनता है, क्योंकि यहाँ पे ये जो दसम भाव है ये केंद्र है और ये क्या है, त्रिकोण है। केंद्र का स्वामी त्रिकोण में जाता है तो वह योग कारक हो जाता है, यानी कि अच्छे फल की प्राप्ति देने लगता है। अब अगर आपका दसमेश लगन में गया हुआ है तो आपको अपना काम स्वयं करना होगा, आप अपने काम को किसी दूसरे के भरोसे नहीं छोड़ सकते हैं। किसी दूसरे पर छोड़ेंगे तो आपको नुकसान सहना पड़ेगा, आपके काम में देरी होगी। यानी सभी कार्यों को आप स्वयं करने में सक्षम हैं और स्वयं ही करना चाहिए भी। अगर दसम भाव का स्वामी द्वितीय भाव में आकर के बैठा हुआ हो, यानी ये तो होता है दसम भाव अर्थ त्रिकोण और द्वितीय भाव भी होता है अर्थ त्रिकोण। तो अर्थ त्रिकोण का स्वामी अर्थ त्रिकोण में आकर के बैठता है जब, तो ऐसे लोग किसी ऐसे कार्य में ही संलग्न होते हैं जो उनको बहुत ज़्यादा धन देता है। उनका जीवन और समय ऐसा ही चलेगा कि उनको खींच के किसी ऐसे कार्य में लेकर के आ जाएगा जहां से उनको बहुत अच्छा धन की प्राप्ति हो जाए। अगर आपका दसमेश धन स्थान में है तो ये जो दूसरा घर होता है ये आपके वाणी का होता है, आपके कुटुंब का होता है, तो आपकी वाणी का महत्व आपके धन कमाने में बहुत अधिक रह सकता है। वाणी अच्छी रख लेंगे तो आपका धन अच्छा आ जाएगा। द्वितीय भाव कुटुंब का भी होता है और कर्म भाव का स्वामी कुटुंब में आया हुआ है तो आपको अपना धन अपने कुटुंबी जनों के ऊपर भी कुछ न कुछ मात्रा में खर्च अवश्य करना चाहिए। इससे आपका धन, अगर आप सौ रुपये अपने कुटुंब के लोगों पर खर्चा कर देंगे तो आपको सौ का हजार वापस आ जाएगा। एक चीज़ विशेष सावधानी रखनी चाहिए, जब भी दसम भाव का स्वामी यहाँ द्वितीय भाव में हो तो अपने कुटुंब के लोगों को कभी भी बुरा भला नहीं बोलना चाहिए। उनके प्रति कभी भी कटु वचन का प्रयोग आपके लिए करना आपके कर्म क्षेत्र को बिगाड़ देता है। यहाँ पर अगर दसमेश द्वितीय भाव में जाए तो ऐसा व्यक्ति अपनी माता का बड़ा लाडला होता, उसकी माता उसके बचपन में बहुत मेहनत और परिश्रम से, मोह से उसका पालन पोषण की होती हैं। यहाँ पर अगर दसमेश द्वितीय भाव में जाता है तो अतिश्रेष्ठ होता है, ऐसा व्यक्ति अतिश्रेष्ठ काम करता है और धन के कारण से ऐसा जातक विख्यात होता है। दसम भाव का स्वामी अगर तृतीय भाव में जाए तो क्या रिजल्ट बनेगा? दसमेश आपका आ गया थर्ड हाउस में। अब यहाँ पर देखिएगा, ये जो थर्ड हाउस होता है ना, ये दसम भाव से छठा घर होता है और छठा घर किस चीज़ का होता है? नौकरी का होता है। अगर हम दसम भाव से लगन देखते हैं तो यह केंद्र होते हैं, दोनों परस्पर केंद्र होते हैं। द्वितीय भाव देखते हैं तो ये दोनों परस्पर त्रिकोण में पड़ते हैं। लेकिन यहाँ पर तीसरा घर जो है यह दसम भाव से छठा होता है। व्यक्ति को नौकरी में काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। अगर व्यक्ति नौकरी में है, छठा भाव जॉब का होता है और ये तीसरा घर दसम से खष्टम है, इसीलिए व्यक्ति के लिए नौकरी के अवसर ज़्यादा आते हैं और व्यक्ति जो कोई भी नौकरी करता है उसमें मेहनत भी ऐसे जातक को ज़्यादा ही करना पड़ता है। यहाँ पर व्यक्ति अपने बाहुबल से ही सुखी हो सकता है, क्योंकि तीसरा भाव क्या होता है, पराक्रम का होता है, अपने बाहुबल का होता है। तो जातक अपने बाहुबल और पराक्रम से ही सुखी हो सकता है। अगर दसमेश तृतीय भाव में होता है तो ऐसा व्यक्ति अपने ऊपर के अधिकारियों से या बॉस से प्रेशर भी महसूस करता है और ऐसा व्यक्ति अपने मामा से अच्छा साथ और सहयोग पा जाता है और ऐसा व्यक्ति सेवा में लीन होता है और अपने कुल में श्रेष्ठ होता है। ऐसे व्यक्ति की पहचान उसके मेहनत और परिश्रम के कारण से बनती है और मेहनत और परिश्रम के लिए ऐसा व्यक्ति प्रशंसा भी प्राप्त करता है। खष्टम यानी खष्टम भाव में दसम से तृतीय में खष्टम भाव है तो नौकरी के लिए ही ऐसे जातक उपयुक्त होते हैं और ऐसे जातक को नौकरी में छोटे-छोटे ट्रांसफ़र आदि का भी सामना करना पड़ सकता है। अब बात कर लेते हैं अगर आपका दसमेश चतुर्थ भाव में गया हुआ है। अच्छा, यहाँ पे ये भी देखिए कि ये दसम भाव जो है अर्थ त्रिकोण का है और आ करके कहाँ बैठा है, काम त्रिकोण में। काम मतलब क्या होता है? काम मतलब होता है इच्छाओं की पूर्ति के लिए की, किया गया प्रयास। काम मतलब होता है इच्छा। और थर्ड भाव क्या होता है, हमारा स्वबल होता है, प्रयास होता है। तो आपको अपने जीवन में हर इच्छा की पूर्ति के लिए प्रयास अधिक लगाना पड़ेगा, पराक्रम दिखाना पड़ेगा, राम भरोसे काम नहीं चल पाएगा। इसी प्रकार से अगर आपके टेंथ हाउस का लॉर्ड जो है वह फोर्थ हाउस में आ जाएगा तो क्या प्रभाव देगा? जब भी दसम भाव का स्वामी चौथे घर में आएगा तो यहाँ से अपने घर को देखेगा, दृष्टि डालेगा। जब भी कोई ग्रह अपने घर को देखता है तो उस भाव के फल को बढ़ाता है, अच्छा करता है। चतुर्थ भाव क्या होता है? सुख भाव होता है। तो ऐसा व्यक्ति अपने काम काज में सुख की तलाश करता है जो उसके लिए अच्छा नहीं होता है। यहाँ पर देखिए कि ये जो होता है अर्थ त्रिकोण है दसम भाव, और ये मोक्ष त्रिकोण है। मोक्ष क्या कहता है? काम का विपरीत होता है। काम जो है उसी का विपरीत मोक्ष होता है। काम लालसा को बढ़ाता और मोक्ष कहता है लालसाओं को त्यागो, यानी कि निष्काम भाव से कर्म करो। तो जब भी दसम भाव का स्वामी चतुर्थ में आया हो तो आप किसी से कुछ भी काम कराइए या स्वयं काम करिए तो निष्काम भाव से करेंगे तो आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा।
लेकिन अगर आप मेहनत कर रहे हैं और यह सोच के ही कर रहे हैं कि मुझे प्रमोशन मिलेगा तो आप देखेंगे आपको प्रमोशन नहीं मिल पाएगा। लेकिन जब आप बिना किसी उद्देश्य के, बिना परिणाम की चिंता किए हुए मेहनत करेंगे तो निश्चित रूप से आपको अच्छे लक्ष्य की प्राप्ति भी हो जाएगी। दसम भाव का स्वामी अगर चतुर्थ भाव में आया हो तो अपने अधिकारियों से सम्मानित होता है। कारण यही होता है कि ऐसे व्यक्ति के अंदर कोई बहुत बड़ी लालसा नहीं होती है, व्यक्ति काम करने पे फोकस करता है, ना कि परिणाम पाने के लिए। ऐसा व्यक्ति जो होता है सभी में लगभग लगभग प्रिय हो जाता है, अपने वर्क स्टाफ में लगभग सभी का प्रिय होगा। ऐसा व्यक्ति स्त्रियों का भी अधिक प्रिय होता है। ऐसे व्यक्ति का हृदय भी अच्छा होता है, माता से अच्छा सुख मिलता है, शत्रुओं को जीतने वाला होता है, यानी जीवन में शत्रु बाधा ऐसे जातक के बहुत अधिक नहीं रहती है। जातक सत्य बोलने वाले होते हैं और दान पुण्य करने वाले भी होते हैं और सबसे बड़ी बात, अपने पूरे परिवार को ऐसे लोग पालन पोषण करने वाले होते हैं, पूरे परिवार का ख्याल रखना चाहते हैं। अब अगर दसम भाव का स्वामी पंचम भाव में आकर के बैठेगा तो ये जो हमारे तीन त्रिकोण हैं, लगन, पंचम और नवम, ये धर्म त्रिकोण में आते हैं। तो अगर लगन में, पंचम में या नवम में आपका दसमेश जा रहा है तो आपको अपने कार्य में धर्म का पालन करना होगा, बेईमानी नहीं करनी होगी, ईमानदारी बरतना होगा, समय सीमा का पालन करना होगा, तभी आप सफल हो सकते हैं। ये पंचम भाव जो होता है धर्म त्रिकोण है और संतान का भी भाव होता है। तो यहाँ पे एक विशेष चीज़ समझना है, अगर आपका दसमेश पंचम भाव में आया है तो संतान उत्पत्ति के बाद आपके कार्य क्षेत्र में विशेष रूप से प्रगति की संभावनाएं बनेंगी। वहीं अगर दसमेश चतुर्थ भाव में है तो माता के निमित्त सेवा करके आप अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि कर्म जिस भाव में जाता है कर्मेश उसी भाव के रिश्ते के अधीन हो जाता है। तृतीय भाव किसका होता है? छोटे भाई बहनों का। इसी प्रकार से जब भी कर्मेश पंचम भाव में गया है तो संतान प्राप्ति के बाद में विशेष योग बन जाता है आपकी तरक्की का। यहाँ यह बुद्धि का भी भाव है, तो अगर दसमेश यहाँ आ जाता है तो ऐसा व्यक्ति अपने कामकाज में बुद्धि और विद्या का प्रयोग अधिक करने लगता है, जो उसके लिए काफ़ी अच्छा होता है। ऐसे लोग कई लोगों का अपने परिवार में पालन करते हैं। भूमि का योग बहुत अच्छा बनता है, वाहन का बहुत अच्छा लाभ मिलता है और समय-समय पर व्यक्ति को प्रमोशन या बिजनेस में धन लाभ होता रहेगा, यानी साल भर में अच्छा योग बनता रहता है, व्यक्ति ऊंचाई की तरफ बढ़ता रहता है। यानी यहाँ पर जाना काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। दसमेश अगर जाएगा पंचम भाव में तो यह लगन से भी त्रिकोण में पड़ रहा है, तो इसलिए आपके लिए यह काफ़ी उचित हो जाता। अपने भाव से अष्टम जाएगा, यहाँ पर अपने भाव से अष्टम जाएगा। अगर दसमेश पंचम में है तो ऐसी स्थिति में अष्टम स्थान क्या होता है? गूढ़ चीज़ों का होता है। तो व्यक्ति गूढ़ चीज़ों का ज्ञान रखने वाला होता है, अपने कार्य क्षेत्र से जुड़ा हुआ। अगर दसमेश आपका पंचम भाव में है तो आगे चल के अगर आपका कोई बिजनेस वगैरह है और संतान बड़ी होती है तो उस बिजनेस में आप अपने संतान को पार्टनर बना सकते हैं। अगर दसमेश पंचम भाव में हो तो जातक के पास जो भी ज्ञान, हुनर और विद्या होता है उसकी संतान उस ज्ञान, हुनर और विद्या को भविष्य में अपना लेती है। अब बात करते हैं दसमेश के षष्ठम भाव में आने से। दसम भाव जो है यह भी अर्थ त्रिकोण है और ये भी अर्थ त्रिकोण है, तो ऐसे में अर्थ अर्थ का कॉम्बिनेशन बनता है, यानी ऐसे लोग अपने काम से पैसा निकालना जानते हैं। अब यहाँ पर एक विशेष बात यह जानिए, छठा भाव जो होता है रोग का होता है, ऋण का, शत्रु का, वाद विवाद का। तो अगर दसमेश छठे भाव में हो तो व्यक्ति वकालत के फील्ड में जा सकता है। व्यक्ति रोग से जुड़ा हुआ क्या फील्ड है, डॉक्टरी का फील्ड है। विवादों से जुड़ा हुआ फील्ड कौन सा है, सेना पुलिस का। तो इन क्षेत्रों में जाने के लिए काफ़ी अच्छा योग बन जाता है। व्यक्ति किसी प्रकार से लोगों की हीलिंग करे, लोगों को किसी प्रकार से किसी प्रकार की बीमारी से लाभ दिलाए, वही अच्छा योग यहाँ पे बनता है। लेकिन अगर नौकरी में है और दसवें छठे में आता है तो जो आपका बॉस होगा, आपका जो सीनियर होगा, उससे आपका यदा कदा बैर होने की संभावना भी बनी रहती है और आपके शत्रु हमेशा आपके कामकाज पे नज़र जमा के रखे रहते हैं, इसलिए शत्रुओं से विशेष सावधानी रखनी चाहिए। जैसे कोई प्रमोशन या पद आपको मिलना था तो वो कोई और चुरा ले गया किसी प्रकार से, तो इसलिए अपने कार्यस्थल पे अपनी जिम्मेदारियों पर नज़र रखना चाहिए। अगर दसवें छठे भाव में आके बैठा है तो पैर के घुटनों में आपको समय समय पे दर्द होने का भी योग बना रहता है। ऐसे में क्या होता है कि आपको दसम भाव के स्वामी जो भी छठे में आए हुए हैं, अगर पैर के घुटनों में कभी कोई तकलीफ है या ऑफिस में किसी प्रकार का कोई कलेश आपके माध्यम से बन रहा है तो दसमेश की वस्तु का आप दान कर सकते हैं। अगर दसमेश आकर के यहाँ बैठा है और कुंडली में सूर्य और मंगल का किसी भी प्रकार से संबंध बन रहा है तो ऐसे बालक बालिकाओं को मेडिकल के फील्ड में जाना ही जाना चाहिए। ये जो दसम भाव होता है यह दसम भाव नवम से द्वितीय होता है, यानी पिता का सुख और ऐश्वर्य होता है। तो अगर दसमेश छठे में आता है तो ऐसे लोगों को अपने पिता को सुख और ऐश्वर्य देने का अवसर कम ही प्राप्त हो पाता है।
अगर दसमेश सप्तम भाव में आया हुआ हो तो क्या प्रभाव बनाता है? दसमेश के सप्तम में आने से जातक की जो पत्नी होगी, रूपवती होगी, कल्याणकारी होगी, सास ससुर की इज्जत करने वाली होगी। साथ ही साथ आप देखिएगा, जिसका भी दसमेश सप्तम में आया है, अगर ऐसे लोग पार्टनरशिप में बिजनेस करें और अपनी पत्नी का नाम डालते हैं तो इनका बिजनेस दिन दूना रात चौगुना बढ़ने लगता है। पत्नी के अलावा किसी और का नाम लेते हैं तो उसमें बिजनेस में तो उतनी अच्छी तरक्की नहीं आ पाती है, क्योंकि ये आपका कर्म भाव है और ये किसके अधीन हो गया, जीवन साथी के हो गया। तो अगर स्त्री है तो पति को नाम डाल दीजिए बिजनेस में, और पुरुष है तो स्त्री का नाम डालिए। और याद रखिए, अगर आपका दसम भाव का स्वामी सप्तम भाव में आके बैठा है और आप नौकरी कर रहे हैं, नौकरी से परेशान हैं, तो छोड़ दीजिए और बिजनेस में आ जाइए। दसमेश का सप्तम में आना बिजनेस की ही तरफ संकेत देता है, दसमेश का लगन में जाना भी बिजनेस को ही संकेत देता है। तो यहाँ पे दसमेश अगर सप्तम में है तो आप बिजनेस करिए, वह आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। जीवन साथी का नाम भी पार्टनरशिप में डालिएगा। ऐसे लोग हवाई यात्राएं भी करते हैं, डोमेस्टिक ट्रेवल, हवाई यात्राएं इन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा होती हैं। ऐसे लोग व्यापारिक यात्राएं ज़्यादातर करते हैं। अन्य घूमने टहलने के बजाय दूर स्थान पे जब भी जाएंगे तो व्यापारिक यात्राएं करने के लिए ही जाते हैं। यानी कुल मिलाकर के काफ़ी ठीक रिजल्ट आता है दसमेश का सप्तम में होने से। ऐसे लोगों का कर्म जागृत होगा विवाह के बाद में, क्योंकि दसम भाव कर्म है और ये क्या है, जीवन साथी का है। ये योग बड़ा अच्छा बनता है, दो योग बड़े अच्छे बनते हैं। अगर अर्थ का संबंध, दसम भाव अर्थ है, अर्थ का संबंध किसी धर्म वाले भाव से बने तब, और अर्थ का संबंध किसी काम त्रिकोण वाले भाव से बने तब, ये दोनों कॉम्बिनेशन बड़े अच्छे होते हैं। अर्थ का संबंध मोक्ष से बनना ठीक नहीं है, मोक्ष का संबंध काम से बनना ठीक नहीं होता है, विरोधाभास हो जाता है। तो इसलिए जब भी आपका दसमेश आता है यहाँ पर सप्तम भाव में, तो अर्थ का संबंध काम त्रिकोण के भाव से अपने आप नेचुरली बन जाता है, जो आपके लिए काफ़ी अच्छा हो जाता है। अगर आपका दसमेश अष्टम भाव में आके बैठा हो तो देखिए छः आठ बारह की एक विशेषता है, यह मेडिकल के फील्ड से जोड़ने वाला होता है, क्योंकि यहाँ से मृत्यु देखते हैं, यहाँ से रोग देखते हैं और बारहवें भाव से हॉस्पिटल भी देखा जाता है। तो अगर दसमेश आपका अष्टम भाव में आकर के बैठा हुआ है तो यह आपको कार्य क्षेत्र में समय समय पे परेशानियां लाएगा। भले ही दसमेश कितना ही अच्छा हो, छठे में जाएगा, आठवें में, बारहवें में जाएगा, तो करियर को लेकर के ऐसे व्यक्ति को ज़्यादा चिंता रहती है। तो करियर की चिंता यह आपको देगा। अधिक उम्र तक आपको लगेगा कि अभी तक मेरा करियर सेट नहीं हो पाया है। अगर आपका अष्ट-, दसवें अष्टम में है तो आप मेडिकल के फील्ड के लिए प्रयास करिए। अष्टम भाव गहरा स्थान है तो इसलिए ऐसे व्यक्ति गूढ़ काम करते हैं। कभी-कभी ऐसे लोग गलत तरीके से काम करते हैं, ऐसे काम करते हैं जिसे चोरी छिपे करना पड़े। ऐसे लोग खदन का काम कर सकते हैं, जो ज़मीन से खोद के चीज़ें निकाली जाती हैं उनसे जुड़ा हुआ काम कर सकते हैं। अगर आपका दसवें छठे भाव में है तो हमेशा याद रखिएगा कि औरों की अपेक्षा अधिक प्रयास के बाद परिणाम मिलेगा। और ऐसे लोगों के काम को लोग रहस्यमयी मानते हैं, जिसका दसवें छठे अष्टम भाव में होगा, ऐसे लोग रहस्यमयी विभागों में नौकरी कर सकते हैं। ऐसे लोगों के कामकाज के बारे में समाज में कम सूचना रहती है। जैसे कुछ ऐसे विभाग भी हैं सरकारी जो गुप्त विभाग है, जिसके बारे में लोगों को जानकारी नहीं दी जाती है, तो किसी ऐसे विभाग में भी व्यक्ति काम करने वाला हो सकता है। अगर आपका दसम भाव का स्वामी नवम भाव में जाकर के, हाँ एक चीज़ और यहाँ पर है, ये अर्थ त्रिकोण है, ये मोक्ष त्रिकोण है, यानी जब भी किसी का दसवें षष्ठम भाव में जाएगा तो उसे जो है बिना आसक्ति के, बिना किसी एक्सपेक्टेशन के मेहनत करनी होगी, तभी वह सफल होगा। और जैसे ही किसी भी भाव का स्वामी जब मोक्ष त्रिकोण में हो और आप एक्सपेक्टेशन पालेंगे ना, तुरंत आपको उसी चीज़ से तनाव, चिंता, परेशानी, डिस्टरबेंस पैदा होने लगेगा। और जैसे ही एक्सपेक्टेशन ख़त्म करेंगे वहीं से अच्छा रिजल्ट आ जाएगा। अब अगर दसम भाव का स्वामी नवम भाव में आया हुआ हो, अर्थ का संबंध धर्म से बना हो, तो ऐसे व्यक्ति अगर साल भर में एक दो धार्मिक यात्राएं करेंगे तो इनका काम निश्चित रूप से बहुत अच्छा चलेगा। जिसका दसम भाव का स्वामी नवम भाव में आया हो, ऐसे लोग अगर पिता के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं तो धीरे धीरे ऐसे लोगों का भाग्य सो जाएगा। ऐसे लोग भाग्यशाली कुंडली लाने के बावजूद भी धीरे धीरे अभागे हो जाएंगे। इसलिए अगर दसम भाव का स्वामी नवम में है तो पिता का ख्याल रखिए। पिता को धर्म भी कहा गया है। धार्मिक यात्राओं पर पिता को भी लेकर के जाइए। अपने कामकाज में अपने स्वधर्म का भी पालन करिए। स्वधर्म क्या होता है? परिवार के प्रति धर्म, माता पिता के प्रति धर्म, जो सामाजिक धर्म है उसका पालन, और सम, अपना सामुदायिक धर्म जिस धर्म में है, हिंदू हैं तो हिंदुत्व के रास्ते पे चलें, पूजा पाठ थोड़ा मंदिरों आदि धार्मिक तीर्थों में जाना आपके कैरियर को बहुत ही निखार सकता है। ऐसे लोग जिनका दसमेश अगर नवम भाव में आया होता है, ऐसे लोगों की ऑफिस या कार्यस्थल जहाँ पर हो वहाँ आसपास भी कोई को, कोई ना कोई धार्मिक स्थल होता है, कोई ना कोई देवी देवताओं का स्थान होता है, उस स्थान पर भी इन लोगों को जाते रहना चाहिए। अब यहाँ पर अर्थ का संबंध धर्म से बना है तो ऐसे लोग धार्मिक गतिविधियों से भी अपना कैरियर बना सकते हैं। ज्योतिष, पूजा पाठ, पुरोहिताई, पंडिताई आदि से जुड़ा हुआ काम भी कर सकते हैं। अगर इस प्रोफेशन में ना भी हो तो भी इन चीज़ों को अपने जीवन में उनको शामिल करना चाहिए।
दसम भाव का स्वामी अगर दसम भाव में ही होगा तो हम उसे स्वाग्रही मान लेंगे, अपने ही घर में बैठा हुआ मान लेते हैं। ऐसे में क्या होगा, अगर दसम भाव का स्वामी दसम भाव में ही बैठा है तो कार्य क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा होगा। अगर यह सूर्य और चंद्रमा को छोड़ के कोई ग्रह होगा तो राजयोग भी बनेगा। जैसे मंगल होगा तो रोचक राजयोग बनेगा, बुध होगा तो भद्र, शुक्र होगा तो मालव्य, शनि होगा तो शश और बृहस्पति होगा तो हंस नाम का राजयोग बन जाएगा अगर दसम भाव का स्वामी दसम में है। ऐसे व्यक्ति के कर्म बड़े निर्मल होते हैं। ऐसा व्यक्ति अपने कर्मों से नाम कमाता है। अगर राजनीति में जाता है तो भी ऊंचा पद पाता है। जहां भी रहेगा, जहां नौकरी करेगा, वहां पर उसे ऊंचे पद का ऑफर आना ही आना है। ऐसा व्यक्ति नीतिमान होता है, भाई बंधुओं से युक्त होता है, पराक्रमी होता है, भाग्यशाली होता है, स्वयं अपने भाग्य का निर्माता भी होता है। अगर दसम भाव का स्वामी आपका दसम भाव में ही बैठा हुआ है तो आपको दूसरों के ऊपर आश्रित नहीं होना पड़ेगा। दसम भाव का स्वामी अगर एकादश भाव में गया हुआ है तो ऐसे व्यक्ति की महत्वाकांक्षाएं काफ़ी बड़ी होती हैं। काम को लेकर के, कर्म को लेकर के महत्वाकांक्षाएं काफ़ी ऐसे जातकों की बढ़ जाती हैं। अर्थ त्रिकोण है, काम त्रिकोण में गया हुआ है। ऐसे लोग काम और मेहनत करके अपनी इच्छाओं और अभिलाषाओं को पूरा कर सकते हैं, उन्हें बढ़ा सकते हैं। अगर आपका दसवें से एकादश भाव में है तो एकादश भाव जो होता है ये किस चीज़ का होता है? प्रयास का होता है, मनोकामना सिद्धि का होता है, आनंद का होता है। तो अगर आप काम करते समय प्रसन्न रहेंगे, आनंदित रहेंगे तो आपको बेहतर रिजल्ट मिलने की उम्मीद है। वहीं अगर आप पीड़ित रहेंगे, दुखी रहेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अगर आपका दसवें से एकादश भाव में है तो आप अपने कंपटीटर्स को पीछे छोड़ करके आगे निकल जाते हैं, यानी आप अपने शत्रुओं को हरा करके धन की प्राप्ति करते हैं। स्त्री आपकी बहुत अच्छी होती हैं, पुत्र आदि भी काफ़ी अच्छे होते हैं। आपको सभी प्रकार की गाड़ियों का सुख और रत्न का सुख, वस्त्रों का सुख, यानी आभूषण पहनने का शौकीन होंगे आप तो मिलेगा, वस्त्र अच्छे मिलेंगे, गाड़ी अच्छी गाड़ी में बैठ के चलेंगे, हर प्रकार से यह अच्छा करता है। अगर आपका दसमेश बारहवें भाव में जाकर के बैठा हुआ है, जिसे हम मोक्ष त्रिकोण कहते हैं, तो पहली चीज़ अगर दसमेश बारहवें भाव में है तो बारहवां भाव विदेश का भी होता है। ऐसे जातक विदेश जा सकते हैं नौकरी के लिए या व्यवसाय के लिए, बिजनेस जाने, बिजनेस के लिए बाहर जाने का योग ऐसे लोगों का प्रबल हो जाता है। ऐसे लोग जो है अगर किसी से शत्रुता लेते हैं और उनसे भिड़ते हैं तो इनके, इनकी ही हानि होती है। इसलिए किसी भी प्रकार के बवाल और विवाद से बचने का प्रयास करना चाहिए, दूर रहना चाहिए। अब ये देखिए मोक्ष त्रिकोण है और ये अर्थ त्रिकोण है, तो अर्थ त्रिकोण का स्वामी मोक्ष त्रिकोण में है तो बिना किसी कामना के ही आप मेहनत करेंगे तो ही सफल होंगे, अन्यथा आपका काम बेकार जा सकता है। ऐसे लोग अच्छे नर्स होते हैं, ऐसे लोग कहीं भी रहें तो बहुत अच्छे सेवक होते हैं। मेडिकल का फील्ड ऐसे लोगों के लिए अच्छा हो सकता है। ये जेल का भी भाव होता है, बंधन का भी होता है। तो कुछ लोगों की कुंडली में देखा गया है दसवें ट्वेल्थ में जाता है तो लोग जेलर वगैरह या जेल की नौकरी भी कर लेते हैं, बाहर जाते हैं। अक्सर ऐसे लोग अगर किसी भी चीज़ में एक्सपेक्टेशन रख के काम करते हैं तो उनको नुकसान ही होता है, अन्यथा ऐसे लोग काफ़ी शुभ परिणाम भी प्राप्त कर लेते हैं। यहाँ पर विदेश के लिए नौकरी करने जाने का योग हो जाता है, क्योंकि दसम भाव कर्म भाव है, यह विदेश का भाव बनता है। अगर आपका दसवें बारहवें भाव में गया हुआ है तो आपका कैरियर सेटल होने में थोड़ा टाइम लगेगा। जब भी दसम भाव का स्वामी छठे भाव में होगा, आठवें भाव में होगा या बारहवें भाव में होगा तो थोड़ा सा कैरियर सेट होने में समय लगता है। अब बात कर लेते हैं दसमेश के लिए सबसे अच्छी स्थिति क्या होती है। दसम भाव का स्वामी लगन में बैठे, द्वितीय भाव में बैठे, चतुर्थ भाव में बैठे, सप्तम भाव में बैठे और या फिर आकर के नवम भाव में बैठे, दसम में, एकादश में, यह सबसे अच्छी स्थिति है। अगर दसमेश आपका आकर के बैठता है तृतीय भाव में या फिर छठे भाव में तो यह नौकरी के लिए ज़्यादा प्रबल योग बनने लग जाता है। अब आपको एक चीज़ और देखना चाहिए कि दसम भाव का स्वामी तो आपने देख लिया, इसके साथ साथ यह भी आपको देखना चाहिए कि जो दसम भाव का स्वामी जहाँ बैठा है उससे दसम भाव में कौन सा त्रिकोण बन रहा है, उन दोनों का भी कॉम्बिनेशन आप निकाल करके जान सकते हैं। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष में से कौन सा त्रिकोण बना हुआ है। उम्मीद है विषय वस्तु आपको समझ में आया होगा।